तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल garden gill में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे banglori croton के बारे में, जो जिसको हम patera croton बोलते हैं। तो आज हम बात करेंगे इसके बारे में कि इसकी केयर आप कैसे कर सकते हो। तो आज मैं आपको जो टिप्स हैं, वो जो बातें हैं, आज आपको मैं Croton banglori croton के बारे में आज को आपको बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी, ताकि हम आपको आने वाली और वीडियो के बारे में और प्लांट्स की केयर के बारे में आपको बता सके। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपका जो प्लांट्स है वो आपने ज़्यादा तेज़ धूप में नहीं रखना है, उसको आपने ज़्यादा छाई में भी नहीं रखना है, वहाँ रखना है जहाँ से जैसे आप देख सकते हो कि हमारी नर्सरी में जो हमारे पास है वो नेट डाला हुआ है, जो आपकी धूप है वो छन के आएगी। अगर इसके ऊपर डायरेक्ट धूप पड़ेगी तो आपका प्लांट्स नहीं चलेगा। अगर आपके प्लांट्स के ऊपर आप बहुत सारे मेरे दोस्त बोल देते हैं कि हमारे प्लांट्स की जो पत्तियाँ हैं वो कलर है वो चेंज नहीं होता, जैसे आप देख सकते हो कि इसका कलर बहुत अच्छे चेंज हो रहा है, तो उसका कारण क्या होता है, अगर आपके प्लांट्स का जो कलर है वो चेंज नहीं होएगा तो उसका मतलब ये है कि आपका जो प्लांट्स है वो बिल्कुल छाया में पड़ा हुआ है, तो उसके ऊपर हल्की फुल्की जो धूप है वो आना चाहिए। अगर हल्की फुल्की धूप आएगी तभी आपके प्लांट्स की जो पत्तियाँ हैं उनके सभी के जो कलर चेंज हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हो कि हमारे ये Croton है, इनकी जो पत्तियाँ हैं वो सभी के अच्छे खासे देख सकते हो आप, इनमें जो कलर है काफ़ी वो अच्छे चेंज हो चुके हैं। तो आप भी इसी तरह अगर इसको छाया में रखोगे तो आपके प्लांट्स की जो पत्तियाँ हैं वो कलर है वो चेंज नहीं होएंगे। तो ये इस का इस चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इस पर जो पत्तियां हैं उसका जो कलर है वो कैसे चमक आती हैं। तो बहुत सारे मेरे दोस्त बोलते हैं कि आपके जो पत्तियां हैं वो सभी के ऊपर बहुत अच्छी खासी चमक होती है, हमारा जो प्लांट है उसके ऊपर अच्छी चमक नहीं होती है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप आपके पास जो भी आपका प्लांट्स है उसको आप हर रोज़ डेली उसके ऊपर आप पत्तियां जो सभी के ऊपर शावर के साथ पानी लगाएं, पत्तियों को आप नहला सकते हो अच्छे खासे और इससे पानी भी आपके प्लांट्स को लग जाएगा। तो अब बात करें पानी के बारे में, तो दोस्तों आपका जो प्लांट्स है उसको आपने बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगाना है। अगर ज़्यादा पानी लगाओगे भर के तो आपका प्लांट्स नहीं चलेगा। तो इसकी जो मिट्टी है जो आप देख सकते हो कि जब ये ड्राई हो जाएगी, बिल्कुल सूख जाएगी, तभी इसको पानी लगाना है। तो जैसे आप देख सकते हो कि हमारे पास ये मिट्टी अभी बिल्कुल गिल्ली है, इसको हमने पानी लगाया हुआ है, तो इसको अभी हम पानी नहीं लगाएंगे। तभी आपने पानी लगाना है जब आपकी जो मिट्टी है वो बिल्कुल सूख जाएगी। अगर ज़्यादा पानी लगाओगे तो आपकी जो पत्तियां हैं वो भी नहीं चलेगी और आपका जो जड़ है वो उसके जो रूट्स हैं उसके ऊपर पानी ज़्यादा रहेगा तो आपके रूट्स में जो एनर्जी है बिल्कुल नहीं रहेगी, तभी आपके जो प्लांट्स की जो पत्तियाँ हैं वो गिरना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों एक चीज़ और बता रहा हूँ आपको, अगर आपके प्लांट्स के जो नीचे वाली पत्तियाँ होती है अगर वो गिर रही है तो उसका कोई बात नहीं, अगर उसकी ये नई वाली पत्ती गिर रही है तो आपके प्लांट्स में किसी चीज़ की कमी है तो उसके ऊपर आप खाद कोई फर्टिलाइज़र आप दे सकते हो। अगर उसमें हो सकता है कि उसमें पानी की ज़रूरत हो तो तभी आपको पानी नहीं लगा हो, आपने पानी लेट लगाया हो तो इसीलिए इसकी पत्ती भी गिर सकती है, तो आपने वो चेक कर लेना है। तो दोस्तों अभी बात करते हैं फर्टिलाइज़र की। तो आप पच्चीस दिन बाद, बीस दिन बाद आपने जो आपको मैं फर्टिलाइज़र जो स्प्रे है वो दिखा रहा हूँ, उसमें अपने पत्तियों के और ब्रांच के ऊपर कर सकते हो, जिससे कि आपके जो पत्तियाँ हैं वो अच्छी चमक रहेगी, इसको कोई बीमारी वगैरह नहीं पड़ेगी, फंगस वगैरह नहीं पड़ेगी और आपका जो प्लांट्स है, जैसे आप देख सकते हो कि ये नए पत्ते नई ब्रांच निकाल रहा है तो वो बिल्कुल सही चलेगा और बिल्कुल सही आपका प्लांट्स है वो ग्रोथ करेगा। तो जैसे आप देख सकते हो कि हमारे पास एनपी की स्प्रे है वो अब हम करेंगे, लेकिन मैं दोस्तों आपको भी बता था कि जैसे आपने करनी थी, अगर इसलिए हम इनको कल ही स्प्रे हमने की है तो इसको हमने 25 दिन का गैप रखना है, तो इसलिए आज मैं आपको स्प्रे है जो अभी इनके ऊपर कर कर नहीं बता सकता कि क्योंकि हमने इसके ऊपर जो कल है वो स्प्रे कर दी थी, तो इसके बारे में आपको मैं बता सकता हूँ, क्योंकि इसका जो हमें पच्चीस दिन बाद वो इसका गैप है वो उससे हम कर सकते हैं। तो इसको अपने एक लीटर पानी में आधा चम्मच लगाना है, आधा चम्मच एक लीटर पानी में इसको मिलाकर पानी के साथ इसके ऊपर आप इसकी जो पत्तियां हैं पत्तियां के ऊपर स्प्रे कर सकते हो और इसकी जो स्टेम है स्टेम के ऊपर आप इसकी जो स्प्रे है वो कर सकते हो, तो आपका प्लांट्स अच्छा खासा चलेगा। तो इसकी जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छी होएगी, तो आपकी जो पत्तियाँ वो चमकाएगी, तो इसको कोई भी बीमारी नहीं पड़ेगी। दोस्तों एक Croton को जो हमारे को इसको जो फंगीसाइड है वो भी पड़ जाता है, तो उसका कारण क्या होता है, फंगीसाइड पड़ जाता है तो उससे आप स्प्रे कर सकते हो। कि आप कोई भी फंगीसाइड ले सकते हो, फंगीसाइड लेकर उसको आपने चार ग्राम डालना है एक लीटर में, तो उसके बाद उसके ऊपर आप स्प्रे कर दोगे तो आपका जो प्लांट्स है वो अच्छे से ग्रोथ हो जाएगा। तो उसको कोई भी आपके प्लांट्स को जो फंगीसाइड वगैरह की ऐसी चीज़ है वो नहीं लगेगी, तो आपका प्लांट्स ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगा। तो दोस्तों एक बात और है, कई आ, कई बार क्या हो जाता है कि आपके प्लांट्स की जो पत्तियां हैं वो गलना स्टार्ट हो जाती है। जैसे आप देख सकते हो कि इसकी जो पत्तियां हैं वो सड़ना स्टार्ट हो गई, इसका मतलब ये होता है कि आपका प्लांट्स है वो ताज़ा बहुत तेज़ धूप में पड़ा है, तो उसको आप छाया में रख सकते हो और छाया में रखोगे तो आपका प्लांट्स बिल्कुल सही चलेगा। तो दोस्तों ये थे हमारी आज की वीडियो Croton की केयर के बारे में। तो आप देख ही सकते हो कि हमारे पास जो नर्सरी में जो Croton है वो काफ़ी अच्छे हैं, तो उनकी जो हाइट भी काफ़ी अच्छी है, उनकी पत्तियाँ काफ़ी फ्रेश लग रही है। तो अगर आपको मैंने जो बताया, जैसे अगर आप भी अपने प्लांट्स को इसी तरह आप ऐसी तरह आप सभी जो ट्रिक है वो यूज करोगे तो आपके प्लांट्स की अच्छी तरह देखभाल करोगे तो आपका प्लांट्स भी जैसे आप देख सकते हो हमारा प्लांट है, इसी तरह आपका प्लांट्स भी आपको देखने में मिलेगा और अच्छे खासा और आपका प्लांट्स है वो हैवी हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलेंगे नई वीडियो के साथ।